नमस्कार दोस्तों, GK Arjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। PGT शिक्षा शास्त्र 2016 का ये साल पेपर है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, तो इसका एग्जाम 2 फरवरी 2019 को हुआ था और ये 2016 का शिक्षा शास्त्र का साल पेपर है पीजीटी। हाँ, और भी प्रीवियस ईयर का कोई पेपर देखना चाहते हैं, जैसे 2021 का साल पेपर, तो उसका भी प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है PGT शिक्षा शास्त्र, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो पिछले ईयर्स के भी साल पेपर आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें, किस क्षेत्र में सुधार के लिए ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड शुरू किया गया था? तो वो था प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में। तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना जो प्रारंभ की गई थी 1986 में की गई थी और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत ये उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी में केंद्र सरकार द्वारा आरंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्न में से कौन अन्य निम्न में से कौन अन्य तीन के समूह से भिन्न है? इसमें जो है क्षेत्र सिद्धांत तीन के अन्य समूह से भिन्न है। क्वेश्चन नंबर 3 है, कोलबर्ग द्वारा नैतिक विकास की कितनी अवस्थाएं सुझाई गई है? तो ये जो है 6 अवस्थाएं इसमें सुझाई गई है। क्वेश्चन नंबर 4 है, संबंधन गुणांक का मान रहता है। तो संबंधन गुणांक का मान कितना रहता है? तो इसमें जाएगा माइनस एक दशमलव शून्य शून्य से प्लस एक दशमलव शून्य शून्य के मध्य। क्वेश्चन नंबर 5 है, वर्धा शिक्षा सम्मेलन हुआ था। तो वर्धा शिक्षा सम्मेलन हुआ था कब? 1937 में। तो गांधी जी ने अक्टूबर 1937 में वर्धा में एक राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन का आयोजन किए थे, जो वर्धा सम्मेलन के नाम से जाना जाता है ये। क्वेश्चन नंबर 6 है, निम्न में से किस आवश्यकता को मस्लो ने नहीं सुझाया था? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, आत्म अभिव्यक्त। ये मस्लो द्वारा नहीं सुझाया गया था। क्वेश्चन नंबर 7 है, बालिकाओं की शिक्षा के संबंध में गठित प्रथम समिति निम्नलिखित में से कौन सी थी? तो इसमें थी हर्ष मेहता समिति। क्वेश्चन नंबर 8 है, भारत में ten plus two plus three शैक्षिक संरचना की स्थापना का सुझाव दिया था। तो ये दिया गया था कोठारी आयोग के द्वारा।
उन्नीस सौ चौंसठ में। क्वेश्चन नंबर नौ है, शिक्षा में अवरोधन का अर्थ है। तो शिक्षा में अवरोधन का क्या अर्थ होता है? इसमें सी सही होगा, छात्रों द्वारा निर्धारित समय में पाठ्यक्रम पूरा करने में असफलता। क्वेश्चन नंबर दस है, नीचे दिए गए परिस्थितियों में कौन सी सीखने की प्रक्रिया की सफलता के लिए सबसे अधिक आवश्यक है? तो सबसे अधिक आवश्यक है पूछा जा रहा है तो वह है अभिप्रेरणा स्तर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्रकृतिवाद किस प्रकार के अनुशासन का समर्थन करता है? तो ये है प्रकृतिवादी और प्राकृतिक। क्वेश्चन नंबर बारह है, अधिगम का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है। तो अधिगम का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ होता है व्यवहार का परिमार्जन। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारतीय संविधान में शिक्षा के अधिकार को अधिकार के रूप में जोड़ा गया था। तो ये जोड़ा गया था धारा इक्कीस ए में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, गोखले बिल संबंधित है। तो गोखले बिल जो है प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बुनियादी शिक्षा अथवा नई तालीम की मुख्य विशेषता है। इसकी मुख्य विशेषता है स्वावलंबन की भावना विकसित करना। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से कौन स्टर्न के सिद्धांत में प्राथमिक मानसिक योग्यता नहीं है? तो वह है यांत्रिक योग्यता। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में सीखने का नियम कौन सा है? तो सीखने का नियम उपरोक्त सभी है, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, निम्न में से कौन सी संस्था ने सूझबूझ द्वारा अधिगम पर जोर दिया? तो वो संस्था का नाम है गेस्टाल्ट स्कूल। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मनोवैज्ञानिक परीक्षण होने चाहिए। तो इसमें आंसर हो जाएगा विश्वसनीय वैध। क्वेश्चन नंबर बीस है, संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, किसके हैं? पियाजे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, अरविंद आश्रम कहाँ स्थित है? तो अरविंद आश्रम आपका स्थित है पांडिचेरी में। क्वेश्चन नंबर बाईस है, रविन्द्रनाथ टैगोर के शांति निकेतन स्कूल ने किस मुख्य सिद्धांत का समर्थन किया? तो ये समर्थन किए थे प्रकृतिवाद का। क्वेश्चन नंबर तेईस है, गुरुकुल काल में निम्नलिखित में से कौन सा उपागम सबसे कम प्रयोग किया जाता था? तो वो था प्रयोग कार्य। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, सामाजिक परिवर्तन का बृहत अवरोधक है। तो सामाजिक परिवर्तन का बृहद अवरोधक पूछा जा रहा है इसमें, तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, धर्म। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, मनोवैज्ञानिक चिंतन विचार के आधार पर बेमेल खोजिए। तो इसमें बेमेल आपका होगा बंदूरा।
क्वेश्चन नंबर 26 है, एक्स वाई दो चरों के बीच एक महत्वपूर्ण सहसंबंध दर्शाता है कि क्या दर्शाता है? तो बी हो जाएगा एक्स और वाई साथ साथ परिवर्तित होते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, बच्चों का घर शब्द का संबंध है, तो इसका संबंध है फ्रोबेल से। क्वेश्चन नंबर 28 है, किल्डेन गार्टन शब्द किस व्यक्ति के नाम से संबंधित है? तो ये संबंधित है फ्रोबेल से। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, प्रयोजनवाद के अनुसार अनुशासन होना चाहिए, तो ये होना चाहिए स्व अनुशासन। क्वेश्चन नंबर तीस है, इरेस्म किस प्रकार के यथार्थवादी हैं? इरेस्म जो है किस प्रकार के यथार्थवादी थे, ये पूछा जा रहा है, तो इसमें आंसर हो जाएगा मानवतावादी। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, द स्कूल एंड सोसाइटी नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं डी वी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, संरचनात्मक के प्रवर्तक कौन थे? तो संरचनात्मक के प्रवर्तक थे बुंट। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, वातावरण में वे समस्त बाह्य तत्व आ जाते हैं जिन्होंने जीवन प्रारंभ करने के समय से व्यक्ति को प्रभावित किया, उपरोक्त कथन किसने कहा? तो ये कहा गया था वुडवर्थ के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, संज्ञानात्मक विकास का प्रत्यय किसने दिया? तो ये दिया था पियाजे ने। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, व्यवस्थित प्रदत्तों के लिए संक्षिप्त विधि से मध्यमान गणना का सूत्र कौन सा है? तो इसमें आपका पहला हो जाएगा एम बराबर योग और एफ एक्स का वर्गांतर प्राप्तों की बारंबारता है बटा में आपका एन प्राप्तों का कुल योग सिग्मा ये। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, पद विश्लेषण विधियों का उद्देश्य है। इसका उपरोक्त सभी आंसर हो जाएगा अच्छे पद का चयन, खराब पद का निरस्तीकरण, विभेदीकरण क्षमता का निर्धारण। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा पाठशाला का औपचारिक कार्य नहीं है? तो पाठशाला का औपचारिक कार्य नहीं है ये पूछा जा रहा है, तो वह है छात्रों के परिवार के साथ सामंजस्य स्थापित करने में मार्गदर्शन करना। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, अरविंद के अनुसार शिक्षा का उद्देश्य है। इसका उद्देश्य है बालकों को उनकी प्रकृति के अनुरूप बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करना। क्वेश्चन नंबर चालीस है, भारत में हिंदू समाज के सामाजिक और शैक्षिक परिवर्तन में सबसे अधिक प्रबल बाधा है। तो सबसे अधिक प्रबल बाधा है तो वो है धार्मिक प्रथा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, समस्त मानव जाति को एक रूप में देखने का विचार का शिक्षा के स्वरूप पर बल देता है। तो वह बल देता है अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव के लिए शिक्षा।
क्वेश्चन नंबर बयालीस है, दर्शन शिक्षा के लिए कार्य करता है। तो दर्शन शिक्षा के लिए कार्य करता है वह है निर्देशक के रूप में। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, शिक्षा के व्यक्तिगत एवं सामाजिक उद्देश्यों के समन्वय पर किसने बहुत अधिक बल दिया? तो बहुत अधिक बल दिया गया था डीवी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, बालक को कभी दंड मत दो, अपितु उसे स्वयं अनुभव करने के लिए छोड़ दो, प्रकृति के नियम उसे अनुशासन सिखा देंगे, यह विचार निम्न में से किसका था? तो ये विचार था रूसो का। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्न में से कौन सी भारतीय संस्कृति की परंपरागत और प्रबल विशेषता है? तो वो है सहिष्णुता और ग्रहणशीलता। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, शैक्षिक समाजशास्त्र में अध्ययन किया जाता है। तो शैक्षिक समाजशास्त्र में अध्ययन किया जाता है व्यक्ति एवं सांस्कृतिक वातावरण के बीच होने वाली अंतःक्रिया का। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, समूहों का संगठनात्मक ढांचा ग्रुप स्पेक्टर को साधारणतः निम्न में से किस माध्यम से आंका जाता है? तो ये आंका जाता है सोशियोग्राम से, सोशियोग्राम। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, व्यक्तित्व में अंतर्मुखी और बहिर्मुखी की संकल्पना किसने दी थी? तो ये दी थी युंग ने। इसका राइट आंसर सी होगा युंग। क्वेश्चन नंबर उनचास पर आते हैं, जब विकास शरीर की केंद्रीय रेखा से प्रारंभ होकर शरीर के बाह्य भागों की ओर होता है तो उसे कहते हैं, तो उसको कहा जाता है निकट दूरस्थ प्रवृत्ति। क्वेश्चन नंबर पचास है, स्टिमुलस सबस्टिट्यूशन का संबंध है, तो इसका संबंध है पावलाव से। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, मंद बालक प्राप्त करते हैं, तो मंद बालक प्राप्त करते हैं अपने समूह सम समूह से कम। क्वेश्चन नंबर बावन है, क्रिया प्रसूत अनुकूल किसके द्वारा शुरू होता है? तो ये शुरू होता है उत्सर्जन प्रक्रिया के द्वारा, उत्सर्जन प्रतिक्रिया। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, दोषारोपण धनात्मक प्रेरक है, तो ये है प्रतिभाशाली बालक के लिए। क्वेश्चन नंबर चौवन है, बहुविकल्पी प्रश्नों के एक सेट का एक उदाहरण है, तो इसका उदाहरण है क्लोज एंडेड प्रभाव प्रश्नावली। क्वेश्चन नंबर पचपन है, कक्षा में एक शिक्षक द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो इसमें हो जाएगा ए, निष्कर्ष संदर्भित परीक्षण। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, एक आधुनिक भारतीय शिक्षा शास्त्री जो अत्यंत प्रकृतिवादी थे हैं, तो इसमें हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। क्वेश्चन नंबर संतावन है, शिक्षा व्यक्ति का पूर्ण विकास है किसने कहा था? तो ये कहा था कमेनियस ने।
क्वेश्चन नंबर अंठावन है, निषेधात्मक शिक्षा संबंधित है। तो निषेधात्मक शिक्षा संबंधित है किससे? प्रकृतिवाद से। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, सास्वी अभिक्रमित अनुदेशन की अवधारणा दिया था, तो ये दिया गया था क्राउन ने। क्वेश्चन नंबर साठ है, सृजनात्मकता के जनक कौन हैं? तो इसके जनक थे टोरेंस से। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, सामाजिक अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक है। तो सामाजिक अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो बंडूरा थे। क्वेश्चन नंबर बासठ है, लड़के और लड़कियों की उपलब्धि में अंतर की जांच के लिए निम्न में से कौन सा परीक्षण उपयोग में लाया जा सकता है? तो वह है टी परीक्षण। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, एनसीटीई की स्थापना संसद के विधि द्वारा हुई थी। तो एनसीटीई की स्थापना संसद की विधि द्वारा हुई थी कब? उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, शिक्षा के चार स्तंभों का विचार किस संस्था द्वारा किया गया? तो इस संस्था का नाम है यूनेस्को। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से पैंसठ के प्रतिवेदन का शीर्षक था। किसके शीर्षक था? शिक्षा एवं राष्ट्रीय विकास। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, वुड का घोषणा पत्र जारी हुआ था। तो वुड का घोषणा पत्र जारी हुआ था अठारह सौ चौवन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, कौन विचलनशीलता का सर्वाधिक विश्वसनीय माप है? तो वह है मानक विचलन। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, यदि सभी प्राप्तांकों में एक नियतांक जोड़ दिया जाए तो निम्नलिखित में से कौन अपरिवर्तित रहेगा? तो इसमें अपरिवर्तित रहेगा वह है मानक विचलन। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, शिक्षा में अधोगामी निस्पंदन सिद्धांत की अवधारणा दी गई थी। तो ये अवधारणा दी गई थी लॉर्ड मैकाले के द्वारा। किसके द्वारा? Lord Macaulay. Question number सत्तर है, इनमें से कौन सा शिक्षा का, इनमें से कौन सा शिक्षा का व्यक्तित्व उद्देश्य नहीं है? तो इसमें आपका राइट आंसर होगा सी, नागरिक के रूप में विकास। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, यशपाल समिति के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षक छात्र अनुपात होना चाहिए, तो एक संबंध है तीस का होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, यदि कोई शिक्षक किसी छात्र की प्रत्येक चौथी अनुक्रिया पर पुनर्बल देता है तो वह निम्नलिखित प्रकार का पुनर्बल दे रहा है, तो वह है निश्चित अनुपात अनुसूची। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सी स्मृति के धारक हैं? तो इसमें पूछा जा रहा है कौन सी स्मृति के धारक हैं, तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, धारण पुनः स्मरण पहचान। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, जब एक कार्य का निष्पादन दूसरे कार्य के निष्पादन में अवरोध उत्पन्न करता है तो इसे कहा जाता है, इसको कहा जाता है नकारात्मक स्थानांतरण। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, किसका कथन है शिक्षा दर्शन का गयात्मक पहलू है? तो ये है एडम्स का।
क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, सर्व शिक्षा अभियान संबंधित है, तो ये संबंधित है प्राथमिक शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, सामाजिक परिवर्तन का मुख्य कारण है, जिसका मुख्य कारण है शिक्षा। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन एक मानक नहीं है? तो वह है प्रतिशत मानक। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, किस विचारधारा के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य सत्य, शिवम और सुंदरम होना चाहिए? तो वह है आदर्शवादी। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, शेपर्ड त्रुटि संशोधन प्रयोग किया जाता है, तो ये किया जाता है प्रमाणिक विचलन को संशोधित करने में। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, बौद्ध शिक्षा प्रारंभ करने का संस्कार है, तो वह है उपसंपदा। क्वेश्चन नंबर बयासी है, यशपाल कमेटी का सुझाव है, तो इसका सुझाव है स्कूल बस्ते पर बोझ को कम करना। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, बुद्धि संरचना प्रतिमान प्रतिपादित किया, तो ये प्रतिपादित किया था गिलफोर्ड ने। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, निम्नलिखित में से कौन आदर्शवादी नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी डीवी ने। क्वेश्चन नंबर पचासी है, निम्नलिखित में से कौन सी वैदिक शिक्षा की विशिष्टता नहीं है? तो वह है प्रकृति के अनुसार बालक का विकास। क्वेश्चन नंबर छियासी है, कौन सा सामाजिक विरासत का प्रतीक है? तो वह है संस्कृति। क्वेश्चन नंबर सत्तासी है, किसने कहा है कि शैक्षिक परिवर्तन और सामाजिक परिवर्तन एक दूसरे पर निर्भर करते हैं? तो ये कहा है जॉन डीवी ने। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, वाहन चलाना सीखना किस पर आधारित है? तो ये आधारित है अधिगम की प्रयास और त्रुटि विधि पर। क्वेश्चन नंबर नवासी है, किसने कहा कि मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है? तो ये कहा गया है विवेकानंद के द्वारा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, गांधी जी ने किस वर्ष में राष्ट्रीय बेसिक शिक्षा योजना प्रस्तुत की? तो ये प्रस्तुत की थी उन्नीस सौ सैंतीस में। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, प्रोजेक्ट विधि का संबंध है, तो प्रोजेक्ट विधि का संबंध है किलपैट्रिक से। क्वेश्चन नंबर बानवे है, नेशनल सिस्टम ऑफ एजुकेशन पुस्तक किसने लिखी? तो ये लिखी गई थी अरबिंदो के द्वारा। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, सोशल फिजिक्स नाम किसने दिया? तो ये दिया गया था काम्टे के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, किसने कहा कि मनोविज्ञान व्यवहार का धनात्मक विज्ञान है? तो ये कहा था वाटसन ने। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, मनोविश्लेषणवाद के प्रत्येक का संबंध निम्नलिखित में से है, तो वह है फ्रायड का है।
क्वेश्चन नंबर छियानवे पर आते हैं, मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत किसने दिया? तो मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत दिया गया था फ्रायड ने। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, किसने व्यक्तित्व को लंबकाय या सुडौलकाय तथा गोलकाय में वर्गीकृत किया है? तो ये किया गया है क्रेचमर द्वारा, क्रेचमर। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, वस्तुनिष्ठ प्रकार के परीक्षण की मुख्य विशेषता है। तो ये मुख्य विशेषता उपयुक्त है, सभी है, वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, वैधता। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे सौ है, सौ नंबर पर आते हैं, स्पीयरमैन ने कारक दिए, तो ये कारक दिए थे उपरोक्त दोनों, यानी सामान्य कारक, विशिष्ट कारक। क्वेश्चन नंबर 101 है, निम्नलिखित में से कौन सा लोकतांत्रिक शिक्षा की रूपांतरित मांग है? तो वह है शैक्षिक अवसरों की समानता। क्वेश्चन नंबर 102 है, बेसिक शिक्षा में निहित सिद्धांत था। बेसिक शिक्षा में निहित सिद्धांत था, तो ये था मस्तिष्क, हृदय और हाथ, इन सभी कार्यों को संबंधित करना। क्वेश्चन नंबर 103 है, भारत में स्वतंत्र प्रांत औद्योगिकरण ने विकास पर बल दिया, तो ये बल दिया था वैज्ञानिक तकनीकी एवं प्रबंधन शिक्षा के। क्वेश्चन नंबर 104 है, भारत में नारी शिक्षा आंदोलन की शुरुआत किसने किया? तो ये शुरुआत किया था कार्वे ने। क्वेश्चन नंबर 105 है, शिक्षा के रूप में आत्मानुभूति यानी सेल्फ रियलाइजेशन से तात्पर्य है, तो इससे तात्पर्य है समस्त मानव शक्तियों का पूर्ण विकास। क्वेश्चन नंबर 106 है, संज्ञान के विषय में यथार्थवादी का दृष्टिकोण है, तो यथार्थवादी का दृष्टिकोण पूछा जा रहा है, तो वह है आत्मनिष्ठ एवं वस्तुनिष्ठ दोनों। क्वेश्चन नंबर 107 है, निम्न में से कौन सा प्रकृतिवादियों का दृष्टिकोण नहीं है? तो प्रकृतिवादियों का दृष्टिकोण नहीं है ये पूछा जा रहा है, इसमें आपका डी सही होगा, शिक्षा जीने के लिए तैयारी नहीं बल्कि एक स्वयं के जीवन है। क्वेश्चन नंबर 108 है, सामाजिक परिवर्तन में परिवर्तन निहित है, तो उपरोक्त तीनों हो जाएगा, समाज की संरचना, मानवीय संबंध, अभिवृत्तियां, आदर्श एवं मूल्य। क्वेश्चन नंबर 109 है, धर्म निरपेक्षता का अर्थ होता है, तो धर्म निरपेक्षता का अर्थ होता है इसमें सभी धर्मों की उन्नति करना। क्वेश्चन नंबर 110 है, श्रेणी क्रमगत बुद्धि सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो ये प्रतिपादित किया था बर्ट और बर्नर ने। क्वेश्चन नंबर 111 है, प्रोफेसर शिव को एक नृत्य कार्यक्रम देखने तथा एक नोबेल पुरस्कार विजेता का भाषण सुनने के लिए दो टिकटें उपहार में मिली। ये दोनों कार्यक्रम एक दिन और एक ही समय पर हो रहे थे। वह दोनों में से किसी एक को खोना नहीं चाहता था। उसे निम्न में से किस प्रकार का द्वंद्व का सा-, सामना करना पड़ रहा? इसमें पहला सही हो जाएगा उपागम, उपागम।
क्वेश्चन नंबर 112 है, आनुवंशिकता किसे अधिक प्रभावित करती है? तो ये है अभिक्षमता को। क्वेश्चन नंबर 113 है, एक व्यक्ति बिना यह जाने कि उसके व्यक्तित्व का परीक्षण किया जा रहा है निसंकोच निसंकोच आत्म अभिव्यक्ति करता है, यह निम्न में से किसके माध्यम से संभव है? तो ये है प्रक्षेपण तकनीकी के माध्यम से। क्वेश्चन नंबर 114 है, निम्न में से किसमें अंतर्दृष्टि अधिगम है? तो वह है कोहलर समंकी। क्वेश्चन नंबर 115 है, पियाजे के अनुसार परिकल्पना युक्त तर्क की भावना हाइपोथेटिकल रीजनिंग बच्चों में निम्न में से कौन सी स्थिति में उत्पन्न हो जाती है? तो इसमें हो जाएगा आपका आंसर बी, औपचारिक कार्रवाई यानी फॉर्मल ऑब्जेक्शन। क्वेश्चन नंबर 116 है, विश्वसनीयता यानी रिलायबिलिटी, सहयोगी सहयोगित्व कोएफिशिएंट तत्वों का मूल्य निम्न में से कौन सा है? तो इसमें आपका राइट आंसर ये हो जाएगा सदैव सकारात्मक। क्वेश्चन नंबर 117 है, नैदानिक परीक्षण निम्न उद्देश्य के लिए किया जाता है। तो ये किया जाता है व्यक्तित्व की समस्याओं की पहचान के लिए। क्वेश्चन नंबर 118 है, बौद्ध धर्म में शिक्षा आरंभ करने के संस्कार को कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है पब्बज्जा। क्वेश्चन नंबर 119 है, विद्यालय समाज का लघु रूप है किसने कहा था? तो ये क्या था? जॉन डीवी ने। क्वेश्चन नंबर 120 है, निम्नलिखित में से किस संस्था का शिक्षा पर सर्वाधिक नियंत्रण होता है? तो वह है राज्य पर। क्वेश्चन नंबर 121 है, सामाजिक दक्षता का शैक्षिक उद्देश्य के रूप में प्रत्यय किसने दिया था? तो ये प्रत्यय दिया गया था किसके द्वारा? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी डीवी। क्वेश्चन नंबर 122 है, अभिक्रमित अनुदेशन किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये है क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सिद्धांत पर। क्वेश्चन नंबर 123 है, स्वगति से सीखना एक विशेष लक्षण है, एक विशेष लक्षण है, तो वह है अभिक्रमित अनुदेशन। क्वेश्चन नंबर 125 है, एक अध्यापक विद्यार्थियों का मापन करने के लिए विषय आत्मबोधन परीक्षण टीएटी प्रशासित करता है, ये प्रशासित करता है व्यक्तित्व। क्वेश्चन नंबर 125 है, एक मानवीकृत परीक्षण की दो प्रमुख विशेषताएं हैं। तो दो प्रमुख विशेषताएं वह है विश्वसनीयता एवं वैधता। तो ये था PGT शिक्षा शास्त्र 2016 का साल पेपर। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।